हाई गे सब्सवागत है दो न्यूट्रिकल चैनल पे ये है हमारा स्पेशल सेल वीडियो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बेस्ट फोन जिन पर आपको बढ़िया बढ़िया ओफर्स मल रही है वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात मैं आपको क्लियर कर दूँ काफी लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आपने जो ओफर बताया जो डिसकाउंट बताया वो हमें नहीं मिल रहा तो आप लोग उनको खुद सर्च ना करें जो भी मैंने आपको फोन लेना है इन सबका अलग-अलग जो लिंक है ओफर लिंक वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है जो ओफर मैं आपको बता रही हूँ वो नीचे जो लिंक दिया है उसी में आपको मिलेगी आप खुँच सर्च करते हैं तो कहीं और जगाप आपको आपको आपर नहीं मिल पाती तो फोन जो खरीद ना है उसका नाम नीचे आपको डिस्क्रिप्शिन में मिल जाएगा उसके सामने लिंक होगा उसी लिंक से उसको परचेस करें वहीं पर मिलेगी आपको यह बढ़िया ओफर, तो आइए फट फट से अपने वीडियो कर शुरू करते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, सामसंग के डिवाइसे के बारे में, जो हमारे कुछ सामसंग के अभी लेटस डिवाइसे आये थे, जैसे कि सामसंग का M10, M20 और उ पर आपको 10% card discount मिल रहा है, HDHC card के थुरू, तो यह device आपको पढ़ जाएगा 9,900 रुपे का, अब 9,900 रुपे में सामसंग का भरोसे मंड डिवाइस आप ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको इंफिनिटी वी नॉच डिस्प्ले मिल रहा है, Full HD Plus Resolution के साथ, उसके साथ 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिल रही है, और उसके साथ 15W का fast charger भी box के साथ ही मिल रहा है, कोई और डिवाइस नहीं है, जिसके अंदर आपको इतनी बड़ी बैटरी मिल रही है, fast charger के साथ ही, तो यह हमारा बड़ी option मिल जाता है, साथ ही मैंने इसका PUBG टेस्ट भी किया हुआ है, एक घं 900 रुपे में इसको ले सकते हैं, इसका खरीदने का link नीचे description में दिया हुआ है, इसकी unboxing का link भी दिया हुआ है, और साथ में आपको अगर इसकी testing देखनी है, तो वो आप देख सकते हैं मेरे testing channels पे, अब M10 की बात कर लेते हैं, तो इसके उपर भी आपको card discount मिल जाएगा, इ Samsung का पूरा भरोसा मिलता है, और उसके साथ आता है हमारा Samsung A10, यह device हमारा, इसकी भी मैंने unboxing कर दी है, इसकी मैं टेस्टिंग कर रही हूँ, और इस device में यह है कि अगर आप Realme C1 जो लोग लेना चाहते हैं, वो इसको ले सकते हैं Samsung A10 को, क्योंकि यह Samsung की quality आपको जो मिल रही ह यह बड़िया device रहेगा आपके लिए, इसके अंदर आपको Infinity V Notch मिलती है, साथ में 13MP का camera back में मिलता है, 5MP camera front में मिलता है, और 2GB RAM, 32GB Intel में मिलती है, साथ ही इस device की offer की अगर बात करूं तो यह हमारा 8000 रुपे का device था, इसके उपर आपको 500 रुपे का exchange मिल रहा है और उसके की unboxing का link दीचे description में आपको मिल जाएंगे, अब अगला आता है हमारा iPhone के तरव से iPhone XR, जिसके उपर आपको मिल रही है, बड़िया offer, यह device हमारा 77,000 रुपीज का था, इसके उपर 17,000 रुपे का cash discount आपको मिल रहा है, उसके साथ 10% card discount, जो कि 6000 रुपे के आसपास आपको card discount मि आपको मिल जाएगा 54,000 का, अब 54,000 रुपीज में यह जो हमारा device है, यह बहुत ही बड़िया option मन जाता है, क्योंकि सबसे पहले अगर मैं इसकी पहले तो look की बात करूँ, तो quality की बात करूँ, तो उसका तो कोई जवाब नहीं है, बड़िया quality मिलती है इसके अंदर आपको इसके अंदर, उसके साथ camera की अगरा बात करूँ, तो इसका जो camera है, उसका जो DxO mark है, और जो हमारे Google Pixel 3 का DxO mark है, वो same है, तो मतलब कि आपको जो single camera back में मिल रहा है, वो हमारा बहुत ही बड़िया पिक्स लेता है, बहुत ही बड़िया performance वाला मिल रहा है, तो आपके option मन जाता है, जो लोग Apple का device लेना चाते है, अब जो लोग Apple का device लेना चाते है, मैं उन्हें और बाकी के devices बताती हूँ, पर साथ ही ये बही बता दो कि इस device का खरीदने का link नीचे description में दिया है, offer link और उसके साथ मैंने इसकी unboxing भी करी हुई है, उसका link भी आपको नीचे description मे मिल जाएगा, अब आगे पढ़ते हैं, अगले device आता है हमारा Honor Play, जो कि हमारा best gaming device है, ये device अब आपको और बड़िया price में मिल रहा है, पहले तो ये हमारा 20,000 रुपे का था, उसके बाद 17,000 का हुआ, उसके बाद अभी ये 14,000 रुपे में आपको मिल जाएगा, लेकिन बड़िया performance मिलती है, PUBG अब हाई settings पे अराम से मज़े से चला सकते है, वो device आपको 12,600 रुपे तक पढ़ सकता है, साथ ही इस device के अंदर आपको unimetal body मिलती है, device हमारा slim है, lightweight है, आप easily इसको hold करके काफी देर तक game अराम से खेल सकते है, उसके सथ आपको इसके अंदर इसके अ अच्छा मिल जाता है, और camera की बात करूँ तो इसका camera setup भी हमारा काफी अच्छा है, काफी अच्छी आपके pics आजाएंगी, overall देखा जाए तो यह जो हमारा device है, साड़े बार 1000 रुपे में आपको बड़िया gaming performance मिल रही है, ऐसी performance आपको और किसी और device में नहीं मिलेगी, इस camera device आते है हमारा best camera device, आप camera पे ही नजर डालें सबसे पहले, best camera device है यह हमारा जो की की आपको बहुत ही बड़ी offer मिल रहा है, device है हमारा MI A2, इसका camera है 12 प्लस 20 megapixel का, उसके competition में हमारे पस 20,000 रुपे की range तक ही सिर्फ दो devices आते है, एक आते हमारा Samsung A50 और दूसरा आते Redmi Note 7 Pro, उ बहुत ही कमाल की pics आती है, इसके अंदर आपकी videography अब बहुत अच्छी कर सकते है, साथी friend में हमें 20 megapixel का selfie camera मिलता है, उसके pics पे हमारी बहुत ही बढ़िया है, अब इसके offer की पहले में आपको बात बता देती हूँ, 15,000 रुपे का यह हमारा device था, इस 12,000 रुपे में आपक videography, photography करना चाते हैं, उनके लिए तो यह बड़िया option है, साथ में इस device के अदर आपको snapdragon 660 का processor मिलता है, android 1 मिलता है, तो google updates भी आपको सबसे पहले मिलेंगे इस device में, उसके बाद आपको metal body मिलती है, solid है device हमारा, type C port भी मिलता है, gorilla glass 5 की protection भी मिलती है, कमी यह आजाती है कि battery तोड़ी सी छोटी है, और उसके साथ इसके अंदर memory card नहीं लगा सकते हैं, यह एक छोटी सी problem है, बाकी देखा जाए तो यह device हमारा camera जिनको चाहिए, camera वाला device, उनके लिए बढ़िया option है 9000 रुपे में, अब जो लोग Realme 3 लेना चाहते हैं, उनने मैं बता दूँ कि उससे better हमारे पास Realme U1 है, आप इसके लिए जाएंगे तो यह आपके लिए जाधा better option रहेगा, इस पे आपको offer मिल रही है, 11000 रुपे का device था यह हमारा, अभी आपको 10,000 रुपे में मिल रहा है, और अगर आप इसको खरीदने के लिए किसी भी card को use करते हैं, तो यह device आपको 9000 में बढ़ जाएगा, आपको 1000 पे का extra discount मिल रहा है, तो 9000 पे में Realme 3 से यह device हमारा बहुत better बन जाता है, दोनों के अंदर हमें same processor मिलता है P70 का, लेकिन इसका जो Antutu score आता है, वो जाधा आता है उससे, वो हमारा शाय थोड़ा underclocked है, पर यह हमारा अच्छी performance देता है, रिय तो overall देखा जाए, तो यह better option मन जाता है, same price में आपको दोनों मिल रहे है, तो अगर आपने Realme का ही device लेना है, तो आप इसके लिए जाएं, इसका खरीदने का link नीचे description में दिया है, 37 की unboxing का भी, अगला device आता है, हमारा Redmi 6 Pro, जबकि हमारा 10,000 पे का device था, 8,000 पे का भी आपक तो यह device आपको पढ़ जाएगा, 7,200 रुपे का, अब इस device के अंदर आपको Snapdragon 625 का processor मिलता है, 3GB RAM, 32GB Intel memory मिलती है, 4,000 image की battery मिलती है, 12 plus 5 का dual cam setup back मिलता है, जिसके अंदर आपको electronic image stabilizer मिलता है, अच्छा camera है इसका हमारा back का, उसके साथ 5 megapixel का selfie camera वह इता बढ़िया नहीं है, लेगिन देखा जाये तो यह device भी हमारा 7,200 रुपे में Realme C1 से एक better option मिलता है, अब अगला device आता है हमारा budget segment का सबसे stylish device, जो की है हमारा Honor 8X, यह हमारा glass body में है device और इसकी जो look आती है, इसकी जो feel आती है, जो premiumness आपको skin देखने को मिलेगी, वो आपको किसी और device में देखन stylish looking device है, blue color में stylish लगता है, red color में killer लगता है, 16,000 रुपे का device था हमारा, 13,000 रुपे में आपको यह मिल जाएगा, उसके ऊपर 10% card discount, तो 11,700 रुपे में यह device आपको मिल सकता है, अब 11,700 रुपे में जो भी लोग Redmi Note 7 लेना चाहते है, Note 7 Pro नहीं बोला, मैंने Note 7 बोला है, Note 7 ज यह हमारा उससे थोड़ी बड़ी option मन जाता है, इसके अदर आपको Kirin 710 का processor मिलता है, 6.5 इंच का बड़ा display मिलता है, Full HD plus resolution के साथ, triple slot मिलता है, उसके साथ 1300 mAh की बैटरी मिलती है, 20 प्लस 2 megapixel का dual camera setup बैक में मिलता है, 16 megapixel camera front में मिलता है, और look-wise यह device हमारा यह देखने में ल इसके लिए बिल्कुल जा सकते है, अगला device आता है हमारा Samsung की तरह से एक flagship device जो की है हमारा Samsung S9, इस device के अदर हमें सारे Samsung के flagship features मिलते है, IP68 हो, आपका dual curved edge display हो, heart rate monitor हो, Exynos 9810 का processor हो, उसके साथ 12 plus 12 का dual camera setup back में मिल जाता है, जो की बड़िया पिक्सले अपकी, उसके साथ 8 megapixel का selfie camera front में मिल जाता है हमें, और साथ ही Samsung का पूरा भरोसा, तो ये जो हमारा Samsung का flagship device है, इस पर आपको एक बड़िया offer मिल रही है, offer पे नजर डालते हैं, ये हमारा 49,000 रुपीज का device था, जो की की आपको अभी 9,000 exchange, मतला कोई पुराना phone exchange करते हैं, उसके साथ 1500 रुपे card discount के जो features आपको बाकी और किसी device में नहीं मिलेंगे इस price range में, अब इसके बाद आते हमारे दो devices, एक हमारा OPPO का F9 Pro और दूसरा हमारा Vivo का V11 Pro, इन दोनों के उपर भी आपको बड़िया offer मिल रही है, तो मैं आपको बताती हूँ पहले OPPO के बारे में, 23,000 रुपे का device था ही ह आपको OPPO F9 Pro, 14,000 रुपे में पढ़ जाएगा, 14,000 रुपे में इस device के अंदर आपको fast charging मिलती है, P60 का processor मिलता है, कमाल का selfie camera मिलता है, और अगर मैं बात करूँ Vivo V11 की, तो वो हमारा 23,000 रुपे का था, 20,000 रुपे में अभी वो आपको पढ़ जाएगा, उसके साथ 4,000 रुपे का exchange मिल रहा है, कोई पुराना फोन एक्चेंज करने पे, और 1500 रुपे का card discount, तो कुल लगा के Vivo V11 आपको पढ़ जाएगा, 14,500 रुपे का, 14,500 रुपे में आपको इसके अंदर, OPPO से better back camera मिल रहा है, 16 plus 2 megapixel का, selfie camera same मिल रहा है, 25 megapixel का, fast charging भी मिल रही है, और साथ म हमारा बढ़िया device है, durable device है, multi-standard pass है, साथ में IP68 की rating मिलती है, Snapdragon 845 का processor मिलता है, triple camera मिलता है, back में 16, 12, 12 का, selfie camera भी dual मिलता है, आपको 8 plus 5 megapixel का, ये बढ़िया feature से बढ़ा हुआ device हमारा 50,000 रुपे का था, जो की कि अभी आपको 10,000 exchange, 15,000 रुपे card discount के बाद, 38,500 रुपीज में पढ़ जाएगा, अब इस price range में इतना durable device आपको और कोई नहीं मिलेगा, जिसके अंदर आपको 2K, P.O.LED डिस्प्ले भी मिल रहा हो, selfie camera भी 2 मिल रहे हो, triple camera भी 3 मिल रहे हो, IP68 भी हो, ताकि पानी में भी खराबनी होगा, stabbed Dragon 845 भी हो, इतने सारे features मिल रहे हैं आपको, जो की device हमारा टूटेगा भी नहीं, तो ये एक और कमाल की option मंजाती है, उन लोगों के लिए जिनका phone बहुत ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें